हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 9 का Hindi A का वायरल क्वेश्चन का सेट 3 लेकर के आए हैं। इसके पहले भी हमने काफ़ी मॉडल सेट आप लोगों के लिए अपलोड कर दिया। यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। ये इसका पार्ट थर्ड होगा वायरल क्वेश्चन का। सभी सवाल सिलेक्टेड है अच्छे लेवल के, Jac board के द्वारा सजेस्टेड सवाल है, तो इसको आप लोग देख कर जाना। कभी कभी होता क्या, सेम टू सेम क्वेश्चन भी आप लोग को एग्जाम में देखने को मिल सकता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। साथ ही साथ यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो तो आप लोग देखते हो, वीडियो को लाइक भी कर देते हो, लेकिन आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो। सब्सक्राइब नहीं करोगे तो आने वाली अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर नहीं जाएगा, और आप लोग सब्सक्राइब नहीं करोगे तो फिर आप लोग क्लास टेंथ में पढ़ाई कैसे कर पाओगे हमारे द्वारा। तो प्लीज़ आप लोग चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना और ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर देना, ताकि आपको हर एक वीडियो का अपडेट मिलता रहे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले आप लोगों को पैसेज टाइप का दिया जाएगा, उसको ध्यानपूर्वक पढ़ लेना, पैसेज में से ही आंसर आएगा। ठीक है, तो हम लोग डायरेक्ट question answer पे आते हैं। कह रहा है कि देश प्रेम क्या है, नेम है, टेम है, प्रेम है, छेम है, बताइए क्या है देश प्रेम क्या है, आपको बताना है। तो देश प्रेम क्या है आपका, एक तरह का क्या है, प्रेम है। ठीक है, ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा। इस प्रेम का आलंबन क्या है, इस प्रेम का आलंबन क्या है, तो देख लीजिएगा संपूर्ण देश। इस प्रेम का आलंबन क्या हो जाएगा, संपूर्ण देश। पैसेज को ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिएगा, कभी-कभी इस तरह से टफ पैसेज भी आप लोगों को आ सकता है। पैसेज देख लीजिए कितना टफ है, कितना टफ क्वेश्चन निकाला जा रहा है। ठीक है, देश प्रेम किस प्रकार का प्रेम है आपको बताना है। तो जो देश प्रेम होता है ना, वो किस प्रकार का प्रेम है आपको बताना है। तो सहचार्यगत प्रेम है। कैसा है, सहचार्यगत प्रेम हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका 1 हो जाएगा। ठीक है, जिनके सन्निग्ध का हमें क्या पड़ जाता है, ठीक है, क्या पड़ जाता है बताओ। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा, अभ्यास हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 2। राग का विलोम क्या होगा, तो राग का विलोम आपको बताना है, तो राग का विलोम विराग हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद फिर से आपको एक आएगा पैसेज टाइप का, उसको पढ़ लो, स्क्रीनशॉट ले लो, यानी तो वीडियो रोक करके आपको पढ़ना है। ठीक है, हम लोग क्वेश्चन जो है, भूखा व्यक्ति क्या क्या नहीं करता है, तो भूखा व्यक्ति जो है क्वेश्चन नंबर 6 में आ जाइए। भूखा व्यक्ति क्या क्या नहीं करता है, तो पाप नहीं करता है। क्या नहीं करता है, पाप नहीं करता है। धन से छीन मनुष्य का क्या हो जाता है, तो धन से छीन मनुष्य का क्या हो जाएगा, तो ये दयाहीन हो जाता है। कैसा हो जाता है, दयाहीन हो जाता है, दया नहीं करता है। आज किस और डकैतियाँ, छीना झपटी और लूट खसोट सुनाई पड़ती है, तो किस और पड़ती है आपको बताना है, तो तीनों ओर। किस ओर, तीनों ओर, याद रखिएगा। किसके जीवन से आनंद और उल्लास ना जाने कहाँ गायब हो गए, तो किसके जीवन से आनंद और उल्लास गायब हो गए, तो ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा, मनुष्य के जीवन से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर हो जाएगा, आजकल सभी किसके शिकार बने हुए हैं, तो आजकल सभी जो है वो बेरोजगारी के शिकार बने हुए हैं। किसके, बेरोजगारी के। ठीक है, उसके बाद एक पत्र है, पत्र लेखन तो कन्फर्म में आपको आएगा। यहाँ पे देख लो, आपको कह रहा है मेरा प्रिय मित्र नमस्कार, तुम्हारा डैश मिला, क्या मिला भाई, तुम्हारा पत्र मिला। क्या मिला? तुम्हारा पत्र मिला, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। बारह में देखिए क्या, तुम्हें डैश जाने का मन है, तुम्हें टहलने, घूमने, खाने या गाने। तो तुम्हें कहाँ जाने का मन है भाई? तो तुम्हें घूमने जाने का मन है, ऑप्शन नंबर दो भर देना यहाँ पे, ठीक हो जाएगा। वार्षिक डैश के बाद, वार्षिक डैश के बाद, वार्षिक क्या होता है आपका? परीक्षा ना होता है, तो वार्षिक परीक्षा के बाद ऑप्शन नंबर एक भर दीजिएगा। उसके बाद आप आ जाइए चौदह में, वार्षिक डैश बना रहा हूँ, क्या बना रहा हूँ भाई? क्रम, कृपा या कार्यक्रम बना रहा हूँ। क्या बना रहा हूँ? कार्यक्रम बना रहा हूँ, ठीक है। उसी प्रकार से आप आ जाइए क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे, कह रहा है कि मैं घर के घर सगों को मेरा चलेंगे, घर सगों को मेरा डैश प्रणाम, ठीक है। क्या प्रणाम दिया? डैश प्रणाम, यथावत, यथायोग्य, यथायोग्य, यथाक्रम। क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे हो जाएगा आपका यथा योग्य। क्या हो जाएगा? यथा योग्य हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर, अब हम लोग आते हैं सिक्सटीन पे, कवि का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा, ठीक है। तो कवि का जो स्त्रीलिंग रूप हो जाता है वो हो जाता है आपका कवित्री हो जाता है, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। घोड़ा का बहुवचन का रूप आपको बताना है, तो घोड़ा का जो बहुवचन हो जाता है वो हो जाता है घोड़े हो जाता है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, ठीक है। मानव, ठीक है, मानव का विशेषण क्या होता है? तो मानव का विशेषण आपको बताना है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, मानवीय हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा सभी। मैं पर किस कारक का चिन्ह है? तो मैं पर जो है वो किस कारक का चिन्ह हो जाएगा? तो अधिकरण, में पर, ठीक है, अधिकरण हो जाएगा। रचना की दृष्टि से वाक्य के कितने भेद होते हैं? तो रचना की दृष्टि से वाक्य के तीन भेद होते हैं। कई बार ये सवाल आ चुका है, इसलिए बढ़िया से इसको करके जाइएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से किस वाक्य में कर्ता कारक ने चिन्ह का प्रयोग हुआ है? तो किस वाक्य में हुआ है आपको बताना है। सही जवाब हो जाएगा आपका प्रेमचंद ने कहानी लिखी है, इस वाक्य में हुआ है। जहाँ जहाँ वह गया उसका बहुत सम्मान हुआ, ये कौन सा वाक्य है आपको बताना है। सही जवाब हो जाएगा आपका मिश्र वाक्य। कौन सा वाक्य है? मिश्र वाक्य। सजीव का सही विलोम आपको बताना है, तो सजीव का क्या हो जाता है? निर्जीव हो जाता है, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। इनमें से आँख का पर्यायवाची कौन नहीं है आपको बताना है। इनमें से कौन आँख का पर्यायवाची नहीं हो जाएगा? तो नसिका नहीं होगा, ठीक है, याद रखिएगा। हर्ष का सही विलोम क्या होगा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, तो हर्ष का सही विलोम हो जाएगा विषाद। क्या हो जाएगा? विषाद। कई बार यह सवाल पूछा जा चुका है। कान भरना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? तो कान भरना मुहावरे का जो सही अर्थ हो जाएगा वो हो जाएगा चुगली करना। क्या हो जाएगा? चुगली करना। आदि आदि का सही अर्थ भेद कौन सा होगा? आदि आदि का सही अर्थ भेद जो आपको हो जाएगा आरंभ और अभ्यस्त हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। जले पर डैश छिड़कना मुहावरे में सही शब्द रिक्त स्थान पर बढ़ाइए। जले पर क्या? नमक छिड़कना, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। गिरगिट की तरह डैश बदलना, गिरगिट की तरह रंग बदलना, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। नानी याद आना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो नानी याद आना मुहावरे का जो अर्थ हो जाएगा वो संकट में पड़ना याद हो जाएगा, ठीक है। अगले सवाल पे आते हैं भैया।
अगले सवाल में कह रहा है राहुल सांकृत्यायन सांकृत्यायन ने लहासा की ओर पाठ में तिब्बत की यात्रा किस वेश में की थी? तो किस वेश में की थी आपको बताना है, तो सही जवाब हो जाएगा भिखमंगे छदम के वेश में, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस में देखिए, उपभोक्ता की संस्कृति पाठ में किन सामग्री से बाजार भरा पड़ा है? तो किस सामग्री से बाजार भरा पड़ा है? तो विलासिता की सामग्री से भरा पड़ा है। सांवले सपनों की याद पाठ में किनका वर्णन हुआ है? तो सांवले सपनों की ये पाठ याद में सालिम अली का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट देखिए, नाना साहब की पुत्री देवी मैना को क्या कर दिया गया है? तो नाना साहब की पुत्री देवी मैना को जो है आ, आ, क्या कर दिया गया है? भस्म कर दिया गया, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। प्रेमचंद के फटे जूते पाठ का लेखक कौन है? तो प्रेमचंद्र के फटे जूते पाठ का जो लेखक है वो सही जवाब हो जाएगा हरिशंकर परसाई हो जाएगा। महादेवी वर्मा जब करसियस करसवेट गर्ल्स कॉलेज में पढ़ने गई तब वहाँ छात्रावास में उनकी पहली सहेली के रूप में कौन मिली थी? तो पहली सहेली के रूप में जो मिली थी वो मिली थी सुभद्रा कुमारी। कौन मिली थी? सुभद्रा कुमारी, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। मुख हृदय का प्राणपन आत्मनिवेदन यह पंक्ति किस पाठ की है आपको बताना है। तो ये पंक्ति जो है वो आपका हो जाएगा एक कुत्ता और एक मैना की है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, कबीर किस ब्रह्मा के उपासक थे? तो कबीर जो थे वो आपके निर्गुण के थे। किसके थे? निर्गुण के थे, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। ललख्त की काव्य शैली को कहा गया है, क्या कहा गया है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में देखिए, तो कहा गया है वाख। क्या कहा गया? वाख कहा गया है। रस रसावान ने किस भाषा में कविता लिखी है? रसखान होना चाहिए, ठीक है, रसावान लिख दिया, गलत है ये। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, ब्रज भाषा में। क्या हो जाएगा? ब्रज भाषा में हो जाएगा। ग्राम श्री कविता में किस ऋतु का वर्णन हुआ है? तो ग्राम श्री कविता में जो ऋतु का वर्णन किया गया है वो हो जाएगा आपका शिशिर ऋतु का। किसका? शिशिर ऋतु। ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री में देखिए क्या है, आज किधर भी पैर करके सो वह कौन सा दिशा हो जाता है? वो कौन सा दिशा हो जाता है भाई? तो वो हो जाएगा आपका दक्षिण। कौन सा दिशा हो जाएगा? दक्षिण दिशा हो जाएगा। चंद्र ग्रहण चंद्र ग्रहणा से लौटती बैर कविता में सबसे सयानी कहा गया है, किसको सबसे ज़्यादा सयानी कहा गया है? तो ऑप्शन नंबर तीन सरसों को। किसको कहा गया है? सरसों को। सौ से सरसों, सौ से सयानी, याद रखिएगा। एक भारतीय आत्मा किस कवि को कहा गया है? तो एक भारतीय आत्मा जो है वो किस कवि को कहा गया है? तो माखन लाल चतुर्वेदी को कहा गया है, याद रखना है। मृत्यु का तरल दूत किसे कहा गया है? तो बाढ़ को कहा गया है, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा इसका सही जवाब। अगला देखिए क्या है, मेरे संग की औरतें पाठ में कौन औरत कभी झूठ नहीं बोलती है? तो कौन सी औरत कभी झूठ नहीं बोलेगी? तो ऑप्शन नंबर दो लेखिका की माँ हो जाएगी। माटी वाली पाठ में किस शहर का वर्णन हुआ है? तो माटी वाली पाठ में जो आपका वर्णन हुआ है वह टिहरी का वर्णन हुआ है, याद रखना है। रीढ़ की हड्डी एकांकी का मुख्य पात्र कौन है? तो रीढ़ की हड्डी एकांकी का जो मुख्य पात्र है वो हो जाएगी आपका उमा हो जाएगी। कौन हो जाएगी? उमा। किस तरह आखिरकार मैं हिंदी में आया पाठ का लेखक कौन है आपको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन शमशेर बहादुर सिंह हो जाएगा, ठीक है।
ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इसका सही जवाब। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और एक बार फिर से कह दे रहे हैं कि सब्सक्राइब कर लो, इसमें आपका ही फ़ायदा है। अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो वीडियो के बारे में आपको पता नहीं चलेगा, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और हाँ, यदि आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप उसे ज्वाइन जरूर कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.